Hello friends, good evening. मैं Deepak Sahu C G P S C HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम Mains Answer Writting का पचासवां दिन का मॉडल आंसर देखने जा रहे हैं। तो आप सभी आज जो आंसर राइटिंग किए हैं वे अपना पेज निकाल लीजिए या कॉपी निकाल लीजिए जिसमें भी लिखे होंगे, और चेक करते जाइए। आपको प्राचीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत मौर्य काल के प्रश्न दिए गए थे और दर्शन शास्त्र के अंतर्गत आपको न्याय दर्शन के प्रश्न दिए गए थे। और जो छात्र व्यक्तिगत रूप से मेरे से पूछ रहे थे कि सर आप एक दिन में एक टॉपिक कंप्लीट करते हैं जिसमें केवल एक और दो पॉइंट ही रहता है, तो क्या वह टॉपिक कंप्लीट हो गया है? तो देखिए ऐसा नहीं है। अभी आपके सामने एक मेगा टेस्ट होने वाला है शनिवार को, परसों, तो उसके लिए भी तैयार रहिएगा। टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ है। जब आपका मेगा टेस्ट आयोजित होता है वहाँ आपका शुरू से लेकर अंत तक के प्रश्न दिए जाते हैं। इसके अलावा हम तो एक मेगा टेस्ट नहीं लेते हैं एक विषय का, उसमें दो से तीन पार्टों में विभाजित रहता है, तब जाके वह टॉपिक कंप्लीट होता है। ठीक है, तो अभी तैयारी करते रहिए। और जो छात्र हमारे चैनल में नए हैं, कमेंट कर रहे थे कैसे जुड़ना है, तो इस नंबर पर आप एसएमएस कर दीजिएगा, आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। उससे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। ठीक है, नंबर नोट डाउन कर लीजिए जो नए छात्र हैं, किसी भी प्रकार की और कोई अन्य जानकारी चाहते हैं तो आप इस नंबर पर प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आपको मेंस का नोट्स भी मिल जाएगा सातों पेपर का। ठीक है, तो सात पेपर का जिनको भी मेंस का नोट्स चाहिए होगा वो भी इस नंबर पर प्राप्त कर सकते हैं। देखिए लैंग्वेज का है, ऐसे का है, इसको स्वयं से पढ़ें तो अच्छा है, किसी के नोट्स से अच्छा आप स्वयं का बुक पढ़ें। चलिए, पहला प्रश्न है आज का, शासक बिंदुसार का उल्लेख कीजिए। आपको साठ शब्दों में पूछा गया प्रश्न था कि आपको बिंदुसार जो शासक हैं उसके बारे में साठ शब्दों में बताना था, जो कि प्राचीन भारतीय इतिहास के अंतर्गत मौर्य काल के प्रश्न थे। आइए उत्तर देखते हैं। चंद्रगुप्त के बाद विशाल सम्राट बना बिंदुसार। ये बना है, सुधार लीजिएगा, इस ना को काट दीजिएगा। इसने आजीवक संप्रदाय को संरक्षण दिया, मौर्य शासन का विस्तार किया, विदेशी राष्ट्रों से मैत्रीपूर्ण संबंध रखे। बिंदुसार के समय प्रमुख घटना तक्षशिला प्रांत का विद्रोह हुआ था।
इस विद्रोह को शांत कराने में अर्थात नियंत्रित करने में तक्षशिला का गवर्नर जो सुसीम था वह असफल रहा और इस विद्रोह को नियंत्रित किया अशोक ने, जो उस समय उज्जैनी का राज्यपाल था। जब तक्षशिला प्रांत का विद्रोह हुआ उस समय अशोक उज्जैनी का राज्यपाल था। एक बार और देख लीजिए, आज का पहला प्रश्न था, शासक बिंदुसार का उल्लेख कीजिए साठ शब्द में। तो चंद्रगुप्त के बाद विशाल सम्राट बना बिंदुसार। इसने आजीवक संप्रदाय को संरक्षण दिया, मौर्य प्रशासन का विस्तार किया, विदेशी राष्ट्रों से मैत्रीपूर्ण संबंध रखे। बिंदुसार के समय प्रमुख घटना तक्षशिला प्रांत का विद्रोह हुआ था। इस विद्रोह को शांत करने में अर्थात नियंत्रित करने में तक्षशिला का गवर्नर सुसीम असफल रहा और इस विद्रोह को नियंत्रित किया अशोक ने, जो इस समय उज्जैनी का राज्यपाल था। तो ये रहा आपका आज का पहला प्रश्न का मॉडल आंसर। चलिए चलिए उसके बाद आपको आज का दूसरा प्रश्न दिया गया था, अशोक के अभिलेख का उल्लेख कीजिए। सौ शब्द में प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। तो सौ शब्द के लायक लिखना था आपको, अशोक के अभिलेख का उल्लेख कीजिए। तो देखते हैं, आइए अशोक के अभिलेख सौ शब्द के अंतर्गत क्या उचित आंसर हो सकता था। अशोक ने बड़ी संख्या में अभिलेख स्थापित कराए, जो बृहद लघु अभिलेख, गुफा अभिलेख, स्तंभलेख आदि स्वरूप के थे। अशोक के अभिलेखों से उसके व्यक्तिगत जीवन, राजनैतिक विचार, धार्मिक विचार, प्रशासन, साम्राज्य की जानकारी मिलती है। अशोक के अभिलेखों की भाषा प्राकृत, जबकि अधिकांश अभिलेख ब्राह्मी लिपि में लिखे गए। साथ ही यूनानी, खरोष्ठी और अरेमाइक आदि लिपियों का भी प्रयोग किए गए हैं। अशोक के अभिलेख में देवनाम प्रियदर्शी, परंतु कुछ अभिलेखों में उसका नाम अशोक मिला है, जिसमें आपका मास्की है, गुर्जरा है, नेतुर जो अभिलेख हैं उसमें आपको अशोक अशोक नाम मिल जाएगा।
अशोक ने प्रशासनिक नीति में परिवर्तन किए और नए अधिकारियों की नियुक्ति किए, जिसमें प्रतिवेदक प्रमुख, जिसके द्वारा सम्राट को जनता के संदर्भ में प्रत्यक्ष या सीधी जानकारी प्राप्त होती है। ठीक है, तो प्राप्त होती थी लिख लीजिएगा। एक बार और देख लीजिए, अशोक के अभिलेख का उल्लेख कीजिए सौ शब्द में। अशोक ने बड़ी संख्या में अभिलेख स्थापित कराए, जो बृहद, लघु अभिलेख, गुफा अभिलेख, स्तंभ लेख आदि स्वरूप के थे। अशोक के अभिलेखों से उसके व्यक्तिगत जीवन, राजनैतिक विचार, धार्मिक विचार, प्रशासन, साम्राज्य की जानकारी मिलती है। अशोक के अभिलेखों की भाषा प्राकृत, जबकि अधिकांश अभिलेख ब्राह्मी लिपि में लिखे गए। साथ ही यूनानी, खरोष्ठी और अरेमाइक आदि लिपियों का भी प्रयोग किए हैं। अशोक के अभिलेख में देवनाम प्रियदर्शी, परंतु कुछ अभिलेख जैसे उसका अशोक नाम मिला है, जिसमें है मास्की, गुर्जरा, नेत्तुर अभिलेख। अशोक ने प्रशासनिक नीति में परिवर्तन किए और नए अधिकारियों की नियुक्ति की, जिसमें प्रतिवेदक प्रमुख, जिसके द्वारा सम्राट को जनता के संदर्भ में प्रत्यक्ष या सीधे जानकारी प्राप्त होती थी। चलिए, दर्शन शास्त्र का पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था, प्रमा की अवधारणा बताइए, तीस शब्द में पूछा गया था। ठीक है, तो प्रमा की अवधारणा बताइए, आपको तीस शब्दों में बताना था। तो देखिए, हम प्राचीन आपको जो इतिहास है, भारत का प्राचीन इतिहास है, इसमें मौर्य साम्राज्य पर प्रवेश करे कर लिए हैं हम। इसके बाद आपका अगला टॉपिक है शुंग वंश, सातवाहन वंश और गुप्त साम्राज्य। तो कल आप शुंग वंश और सातवाहन काल वंश, इन दोनों वंश को तैयार रखेंगे, आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा। उसके बाद हम गुप्त साम्राज्य में प्रवेश करेंगे। अंत में हम दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंश के बारे में उल्लेख करेंगे। इस तरह से आपके प्राचीन भारतीय इतिहास Mains Answer Writting के दृष्टिकोण से कंप्लीट हो जाएगा। आपका बड़ा जो टॉपिक है वह भारतीय आधुनिक इतिहास है, उसमें थोड़ा लंबा क्लास होगा। उसके बाद मध्यकालीन भारतीय इतिहास को अंत में देखेंगे। ठीक है, आइए प्रमा की अवधारणा आपसे पूछी गई थी तीस शब्द में। काफ़ी छात्र अच्छा लिख रहे हैं दर्शन शास्त्र को, और जो कुछ नए छात्र हैं लिखने का प्रयास ही नहीं करना चाहते हैं, और जो लिख रहे हैं वे अपने मन से कुछ भी लिख रहे हैं। ठीक है, तो थोड़ा दर्शन शास्त्र विषय को जिस तरह से उसका वेटेज है, सेवेंटी फाइव अंक आने हैं उनसे, तो उसको आप नेगलेक्ट नहीं कर सकते हैं, आपको तैयारी करना पड़ेगा। अगर आप CGPSC की तैयारी में जुड़ गए हैं तो आपको मेहनत तो करना ही पड़ेगा। ठीक है, आइए बात करते हैं तीस शब्द में प्रमा की अवधारणा क्या है। आपको बताना था तीस शब्दों में, जो कि दर्शन शास्त्र आपके न्याय दर्शन के प्रश्न थे, प्रमा की अवधारणा। न्याय दर्शन में यथार्थ ज्ञान को प्रमा कहा गया है। देखिए, न्याय दर्शन के अनुसार आप अनुभव को देखेंगे तो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है यथार्थ अनुभव और जबकि दूसरा होता है अयथार्थ अनुभव। तो न्याय दर्शन में यथार्थ अनुभव को प्रमा कहा गया है और अयथार्थ अनुभव को अप्रमा कहा गया है। ठीक है, याद रखेंगे इसे। यथार्थ ज्ञान का आशय है जो जिस रूप में है उसे उसी रूप में जानना, इसका अनुभव किया जा सकता है। यह संदिग्ध होता है, असंदिग्ध होता है। ठीक है, सुधार लीजिएगा। असंदिग्ध होता है अर्थात संशय नहीं होता है कि वह है कि यह है। तो न्याय दर्शन में यथार्थ ज्ञान को प्रमा कहा गया है। यथार्थ ज्ञान का आशय है जो जिस रूप में है उसे उसी रूप में जानना, इसका अनुभव किया जा सकता है। यह असंदिग्ध होता है। जैसे रस्सी को रस्सी समझना, न कि सांप। यह आपको एग्जाम्पल के रूप में समझाया गया है कि रस्सी को हम रस्सी के रूप में ही जानते हैं, न कि हम सांप के रूप में। इसमें किसी भी प्रकार की हमें संशय नहीं होती है, भ्रम नहीं होती है। हम इसका अनुभव कर सकते हैं कि यह आपका रस्सी ही है। ठीक है, इसमें आपको किसी भी प्रकार का असंदिग्ध होने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आज का चौथा प्रश्न अप्रमा की अवधारणा आपसे पूछी गई थी, यह भी तीस शब्द में प्रश्न पूछे गए थे। आखिर अप्रमा की अवधारणा क्या है, आइए देख लीजिए। अयथार्थ अनुभव को अप्रमा कहा गया है। जब हम किसी वस्तु को ऐसे गुणों में युक्त मान लेते हैं जो उसमें नहीं है तो उसे अप्रमा कहा जाता है। जैसे रस्सी को सांप समझना, हम प्रमा की अवधारणा में देखे हैं कि रस्सी को रस्सी समझना न कि सांप। वहीं हम अप्रमा की अवधारणा में देख रहे हैं कि रस्सी को सांप समझना। न्याय दर्शन में संशय, भ्रम, तर्क एवं स्मृति को अप्रमा की श्रेणी में रखा गया है। आपका यह भ्रम है कि रस्सी को आप सांप कह रहे हैं, आपका यह संशय है कि आप रस्सी को सांप कह रहे हैं, तो यह आपका अप्रमा की अवधारणा है, जिसमें अयथार्थ अनुभव को अप्रमा कहा गया है। जब हम किसी वस्तु को ऐसे गुणों में युक्त मान लेते हैं जो उसमें नहीं है तो उसे अप्रमा कहा जाता है। एग्जाम्पल के रूप में अभी देखे हैं रस्सी को सांप समझना। आज का अंतिम प्रश्न था, असत्कार्यवाद क्या है, आपसे साठ शब्दों में पूछा गया था। आइए देखते हैं असत्कार्यवाद क्या है। असत्कार्यवाद न्याय दर्शन का कार्यकारणवाद है। इसकी अवधारणा है कि कार्य का अस्तित्व कारण में नहीं होता, कार्य सदैव एक नया आरंभ है। इस पक्ष में तर्क दिया गया है कि कार्य कारण से स्वयं उत्पन्न नहीं होता, कार्य के लिए कारण की आवश्यकता होती है। ठीक है, उससे उत्पन्न नहीं होता है बल्कि उसकी आवश्यकता होती है। यह भी तर्क दिया गया है कि कार्य के लिए हमेशा उत्पत्ति शब्द का प्रयोग होता है। कार्य का प्रायोजन कारण के प्रायोजन से भिन्न होता है तथा कार्य और कारण में भी भिन्नता होती है। तो ये आपसे साठ शब्द में असत्कार्यवाद के बारे में पूछा गया था। तो देख लीजिएगा असत्कार्यवाद के बारे में अगर आप अन्यथा बातों का उल्लेख किए होंगे तो सुधार लेंगे। एक बार और रिपीट कर रहा हूँ, असत्कार्यवाद न्याय दर्शन का कार्य कारणवाद है। इसकी अवधारणा है कि कार्य का अस्तित्व कारण में ही निहित होता है, कारण में नहीं होता है। कार्य सदैव एक नया आरंभ है। इस पक्ष में तर्क दिया गया है कि कार्य कारण से स्वयं उत्पन्न नहीं होता, कार्य के लिए कारण की आवश्यकता होती है। यह भी तर्क दिया गया है कि कार्य के लिए हमेशा उत्पत्ति शब्द का प्रयोग होता है। कार्य का प्रायोजन कारण के प्रायोजन से भिन्न होता है तथा कार्य और कारण में भी भिन्नता होती है। ये आपका असत्कार्यवाद पांचवा प्रश्न का मॉडल आंसर। इस तरह से आज पचासवां दिन का क्रिकेट की भाषा में आपका हाफ सेंचुरी कंप्लीट। कल से हम इक्यानवा दिन का प्रश्न मॉडल आंसर सभी को इसी अनुरूप में देखेंगे। जिनको भी मेंस का नोट्स चाहिए होगा किसी भी विषय का तो नीचे वाले नंबर से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, ओनली व्हाट्सएप कीजिएगा।
तो चलिए फिर जो नए छात्र हैं वही जान लीजिए, सुबह आपको 9 से 10 के बीच वीडियो के माध्यम से प्रश्न मिलता है। इसी समय रात को आपको 9 से 10 के बीच इसका मॉडल आंसर दिया जाता है। Mains Answer Writting का एक ग्रुप बना हुआ है जिसमें आपको प्रतिदिन Mains Answer Writting का पीडीएफ जमा करना रहता है। शनिवार को आपका मेगा टेस्ट होता है। तो आज गुरुवार है, परसों आप सभी का मेगा टेस्ट होगा, तो आप सभी तैयार रहिएगा। आपको प्राचीन भारतीय इतिहास के भी प्रश्न दिए जाएंगे और दर्शन शास्त्र के भी दिए जाएंगे। तो मिलते हैं फिर कल एक नई सुबह और नए प्रश्नों के साथ। आज के लिए धन्यवाद, शुभ रात्रि।